नमस्कार आप से भी का स्वागत है जारखन रोजधार समाचार में तो कल मुखमंत्री मान्य मुखमंत्री हमन्सोर ने विधान सभा में अपने बियानों में कहा है अपने उत्तर में कहा है विधान सभा में जब चर्चा जल रहे थी उन्हों न कहा है कि मावदे सभी विभाग कि हम जो नीमावली है उसको दुरुस्त कर रहे हैं और ऐसा कर रहे हैं कि बाद में कभी सोचना नहीं पड़े पक्का काम कर रहे हैं और सभी बागी नियुक्ति बना करके और नीमावली बना करके नियुक्ति करेंगे और एक महिने कंदर नियुक्ति करेंगे उन्होंने तो ज 75 प्राइवेट सेक्टर में जुदिया है उसके बारे में कहा है यहां पे देख सकते हैं आजाद सिपाई ने लिखा है कि जारकन विधान सवा का मांसुम सत्र अनिश्चित काल के लिए अस्तिकित हो गया है इससे पूरु गुरुवार को मांसुम सत्र के अंतिम्दी नह्मान स सोरण ने विपच्ष पर जमकर निशान जादा उन्हें ने कहा कि मांसूम सत्र में 5 काई दिवसर रहें इसके बावजिद्विपच्ष सदन्द को चलाने में रुची नहीं दिखाई उन्होंने भाजबा को निशाना देते हुए कहा कि विवच बार-बार कहती एक राज में नियुक्ति नहीं केवरार हो रही लेकिन इस्तिती इसकी ठीक फुलट है सोरण ने अस्वस्त क्राय कि राज सरकार नियुक्ति के लेकर काफी कम भी है कहा कि अगले महीने राज में बड़ी पेमानाय पर नियुक्ति होगी इसके लिए नियुक्ति नीमा उली बनाई गई है नियुक्तियों के लेकर लगातार कारे हो रहे है जल्द ही इसकी गोशना भी खीजाए इससे जान स्थानियों कि लाब मिलेगा उद्युक पतियों को भी मैंपावर की कमी से कभी दोचार नहीं होने होगा साथी केंद सरकार पनिशान असाथ ते विका कि केंद के पास जहारकंड सरकार का करोडों का बकाया है बहुत जुद इसके केंद सकार पैसे रिलीज नहीं कर रही है मांसु सत्र के समापन भासा में सोरण ने रस्पिकर मातों के धायर की जम कर स्तराना की